Hey everyone, it's me Anjali Verma and welcome or welcome back to my channel. So आज की इस वीडियो में we are going to discuss about how can we complete one chapter in one hour. So practically अगर तुम लोग जस्ट अभी कोई चैप्टर स्टार्ट कर रहे हो ना तो वो एक घंटे में तो तुम्हारा कंप्लीट नहीं होगा। ये वीडियो खाली उन स्टूडेंट्स के लिए है जो एक चैप्टर को रिवाइज करना चाहते हैं and they want to complete that particular chapter in one hour. Let suppose कोई भी एक चैप्टर है जो तुमने ऑलरेडी पहले कर रखा है, वो तुम्हें अब रिवाइज करना है, you want कि जल्दी से इसका रिविजन हो जाए, एक दो घंटे में चैप्टर कंप्लीट हो जाए, तो वो कैसे करना है। अब अगर तुम कोई भी चैप्टर स्टार्ट कर रहे हो, जस्ट अभी स्टार्ट कर रहे हो, तो उसमें एक दिन तो मैं कहूँगी कि अच्छे से देना ही देना, because अभी इनफ टाइम है तुम्हारे एग्जाम्स के लिए, तो एक दिन लेके चलना अगर तुमने अभी तक वो चैप्टर स्टार्ट नहीं करा है। Now we'll discuss कि हमें एक घंटे में ही एक चैप्टर को किस तरह से कंप्लीट करना है when we are revising anything. तो सबसे पहली चीज़ तुम लोग को एनसीईआरटी जो है ना वो फॉलो नहीं करनी है, ठीक है। अब ये मैं क्यों कह रही हूँ, एनसीईआरटी चाहे इसके अलावा कोई भी और बुक तुम लोग लेते हो वो तुम्हें फॉलो नहीं करनी है। बुक क्यों? ये सबसे बड़ी मिस्टेक हम लोग करते हैं, जब भी हम रिवाइज कर रहे होते हैं हम बुक खोल के बैठ जाते हैं। अब उसकी लैंग्वेज ना उस टाइम पे हमें समझ में नहीं आती है, because पहले हमने पढ़ा था ना, तो एग्जैक्टली एज इट इज़ मुझे याद नहीं आएगा। But on the other hand अगर मैं पढ़ूँ नोट्स से, तो नोट्स की लैंग्वेज होती है अपनी लैंग्वेज या फिर ईजी लैंग्वेज, तो उससे तो मुझे आराम से समझ में आ जाएगा कि ये सारी चीज़ें हमने पढ़ रखी थी, ये सारी चीज़ें इस चैप्टर में थी, तो तुम्हें बहुत ईजिली ना वो चीज़ें रिकॉल हो जाएंगी। तो इसीलिए जब भी तुम लोग कोई भी चैप्टर रिवाइज कर रहे हो तो मेक श्योर तुम एनसीईआरटी या फिर कोई भी बुक, कोई भी रेफरेंस नहीं पकड़ो, सीधे तुम लोग पढ़ो नोट्स से। अब अगर तुम लोगों ने अपने नोट्स बना रखे हैं तो वेल एंड गुड, उन नोट्स से ही पढ़ना। अगर तुम्हारे पास नोट्स ही नहीं है तो तुम सोचोगे रिवाइज कैसे करें, तो कोई चिंता लेने की जरूरत नहीं है। मैंने अपने नोट्स तुम्हें फ्री में प्रोवाइड कर रखे हैं, तुम्हें बस इतना करना है, प्लेलिस्ट पे जाओ, सारी वीडियोस वहाँ पे अपलोडेड हैं, हर वीडियो में मैंने जितने भी चैप्टर्स हैं उनके नोट्स प्रोवाइड कर रखे हैं। तुम्हें डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ से नोट्स डाउनलोड करने हैं, नोट्स तुम लोग डाउनलोड करो, सारे पढ़ सकते हो। फिजिक्स के लिए तो मैंने दो अलग अलग टाइप के नोट्स तुम लोग के लिए प्रोवाइड करें, दोनों ही बहुत ज़्यादा हेल्पफुल हैं, जिससे तुम्हें ज़्यादा अच्छे से समझ में आता है वो तुम लोग डाउनलोड कर सकते हो एंड then उससे ही पढ़ो, ठीक है। तो नोट्स की झंझट ही ख़त्म, अगर नोट्स नहीं बना रखे हैं, मैंने फ्री में प्रोवाइड कर रखे हैं, जाओ और डाउनलोड करो। अगर प्रिंट निकाल सकते हो तो प्रिंट निकाल के पढ़ो। मैं हमेशा कहती हूँ जैसे ऑफलाइन चीज़ें हैं या मतलब बुक्स वगैरह हैं वो ज़्यादा बेनिफिशियल होती हैं as compare to P D Fs and all, ठीक है। तो प्रिंटेड फॉर्म अगर तुम्हारे पास है, तुम निकाल सकते हो प्रिंट, तो प्रिंट निकाल के ही पढ़ना।
इसी के साथ ही I would like to tell you all about the unlock 20 offer जो कि चल रहा है फिलहाल अनअकैडमी पे। अनलॉक 20 का मतलब है कि अगर मेरा कोड तुम लोग यूज़ करते हो जो कि है ANJV10, तो तुम्हें 20% का डिस्काउंट मिलेगा किसी भी अनअकैडमी के सब्सक्रिप्शन पे। बट ये ऑफर जो है लिमिटेड टाइम के लिए ही वैलिड है, that is from 14 March to 16 March. तो अगर इसके बाद तुम लोग परचेस करते हो तो मेरा कोड यूज़ करने पर तुम्हें खाली 10% का ही डिस्काउंट मिलेगा। सो अभी ये बहुत ज़्यादा अच्छा ऑफर है because तुम लोग के अभी एग्जाम्स भी आने वाले हैं, तो अगर किसी को भी अनअकैडमी का सब्सक्रिप्शन परचेस करना है, this is a very good time because तुम्हें 20% का डिस्काउंट मिलेगा अनअकैडमी के किसी भी सब्सक्रिप्शन पे। अनअकैडमी के प्लस और आइकॉनिक सब्सक्रिप्शन के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं, जो इंडिया के टॉप एजुकेटर्स हैं उनके बैचेस तुम लोग को मिलते हैं। किसी भी अपने मनपसंद बैच में तुम लोग एनरोल कर सकते हो after purchasing the plus subscription. Iconic में you also get a personal mentor to guide you एज वेल एज वहाँ पे पेरेंट कंट्रोल भी होता है, तो उसका जो प्राइस है एज़ कंपेयर टू प्लस थोड़ा सा ज़्यादा होता है, बट जितने भी प्लस के बेनिफिट्स हैं वो तुम्हें आइकॉनिक में देखने को मिलेंगे। तुम्हें रिकॉर्डेड क्लासेस भी मिलती हैं एंड अनलिमिटेड एक्सेस उसका होता है। सो अगर किसी को भी परचेस करना है, this is the best time for you. Also if you are in class tenth और ट्वेल्थ सीबीएसई बोर्ड, तो तुम लोग को 46% तक का डिस्काउंट मिलने वाला है अनअकैडमी के थ्री मंथ के सब्सक्रिप्शन पे। मेरा कोड डेफिनेटली यूज़ कर लेना जो कि है ANJV10। इसी के साथ ही इमर्ज मॉक टेस्ट भी चल रहा है, तो उसके लिए भी एनरोल करो। सारी लिंक्स जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में तुम लोग को प्रोवाइड कर दूंगी। जितने भी बेनिफिट्स हैं वो तुम लोग अवेल कर सकते हो, बस मेरा कोड जो है वो यूज़ कर लेना।
उसके बाद मान लो कोई ऐसा चैप्टर है जो तुम्हें अच्छे से समझ में नहीं आया था एंड अब तुम्हें नोट्स देख के भी समझ में नहीं आ रहा है, तो उस केस में तुम्हें क्या करना है, उस केस में तुम्हें जाके देखना है one shot. One shot video एक घंटे में तुम्हारी कंप्लीट हो जाएगी। ये सिर्फ तब करना है जब तुम्हें ऐसा लग रहा है यार नहीं ये चैप्टर पहले नहीं पढ़ा था अच्छे से तो मुझे तो नहीं आएगा, तो तुम्हें देखनी है one shot video. In that case तुम्हें एक घंटे से ज़्यादा लगेगा वो चैप्टर कंप्लीट करने में, बट अगर तुमने वो चैप्टर ऑलरेडी बहुत अच्छे से पहले पढ़ रखा है तो नोट्स से ही तुम्हारा काम हो जाएगा, ठीक है। तो ये I hope तुम्हें समझ में आ गया। अगर समझ में नहीं आ रहा है, नहीं हो पा रहा है, तो ये मत सोचो कि एक घंटे में ही कंप्लीट हो जाएगा, because ज़रूरी नहीं है कि अगर तुमने डिसाइड कर रखा है तो एक घंटा ही लगे, दो घंटा भी लग सकता है, तीन घंटा भी लग सकता है, बट तुम्हें ना हिलना नहीं है जब तक वो चैप्टर कंप्लीट ना हो जाए। उसके बाद देखो हर एक चैप्टर में ना कुछ ईजी टॉपिक्स होते हैं, ये तुम्हें भी पता है, कोई भी चैप्टर ले लो ईजी टॉपिक्स होते ही होते हैं। हमेशा जब भी तुम पढ़ रहे हो ना, start with those easy topics. Now मैं ये क्यों कह रही हूँ कि हमेशा start with the easy topics, क्योंकि जब भी मेरा पढ़ने का मन नहीं है और मैं कोई डिफिकल्ट चीज़ लेके बैठ जाऊँ, क्या मुझे समझ में आएगी? नहीं ऑब्वियसली। तो अगर तुम्हारा पढ़ने का मन नहीं है या फिर उतना ज़्यादा हम पढ़ाई के फ्लो में नहीं है, तो कोई भी चीज़ अगर तुम ईजी कर रहे हो तो तुम्हें लगता है यार ये तो बहुत ईजी चीज़ है एंड मैं कर सकती हूँ, तो वो तुम्हारे लिए खुद में ही एक मोटिवेशन होता है कि यार अब मुझे समझ में आ रहा है, अब मैं कर लूँगी। तो उसके बाद ना ईजी टॉपिक्स के बाद तुम लोग इंपॉर्टेंट टॉपिक्स पे मूव ऑन करो। Now there are many topics जो ईजी भी होते हैं, इंपॉर्टेंट भी होते हैं, तो वो तो तुम्हारे ईजी टॉपिक्स के साथ ही कंप्लीट हो जाएंगे। बट कुछ ऐसे टॉपिक्स होते हैं ना जो इंपॉर्टेंट होते हैं बट एक ही बार में हमें समझ में नहीं आते हैं, तो उसमें तुम्हें मे बी एक दो बार लग जाए समझने के लिए, बट अगर तुमने वो ईजी टॉपिक्स कर लिए हैं तो वो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी ना बहुत अच्छे से तुम्हें समझ में आएंगे। 80-20 रूल जो है कल वाली वीडियो में भी तुम्हें बताया था कि क्या होता है। 80% जो मार्क्स होते हैं तुम्हारे वो 20% सिलेबस से ही आ जाते हैं, तो 20% सिलेबस तो तुम्हारा ऐसे ही हो जाएगा चुटकी में। बाकी का जो तुम्हारा सिलेबस है ना उसमें से तुम्हारे फिर बाकी 20% तुम्हें कैसे ग्रैब करना है वो तुम्हें आना चाहिए, because पहले इंपॉर्टेंट टॉपिक्स वगैरह तुमने कर लिए, उसके बाद ना कुछ डिफिकल्ट टॉपिक्स। अब वो कुछ डिफिकल्ट टॉपिक्स ऐसे होते हैं जो हमें दो तीन बार में भी समझ में नहीं आता है, बट अगर हम उसे बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करें, बार बार उसे देखते जाएँ, एंड अगर एक टीचर से समझ में नहीं आ रहा है ना, बहुत सारे टीचर्स अवेलेबल हैं फ्री में यूट्यूब में, तो टॉपिक सर्च करते जाओ। लाइक अगर मैं बीएससी में हूँ ना, हमारी वैसे ही वीडियोस कम होती है, तुम लोग खुद अगर सर्च करोगे तो बीएससी से रिलेटेड वीडियोस बहुत कम लोग अपलोड करते हैं। तो मैं क्या करती हूँ, मैं एक टीचर से अगर मुझे समझ में नहीं आता है मैं और वीडियो सर्च करती हूँ, बट ऐसा नहीं है कि अगर तुम्हें समझ में नहीं आ रहा है तो वो टॉपिक ही छोड़ दो। मे बी हमें ज़रूरी नहीं है कि टीचर कितना भी अच्छा पढ़ा लेना हमें अच्छे से समझ में आ ही जाए, तो इसीलिए सर्च करो उस टॉपिक को, तुम्हें कहीं ना कहीं से ना वो डेफिनेटली समझ में आएगा, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि बिल्कुल एक ही बारी में छोड़ देना है। हाँ, अगर तुमने चार पांच बार ट्राई कर दिया है, वो बिल्कुल नहीं घुस रहा है तुम्हारे दिमाग में, इन that case ना उस टॉपिक को हटा देना, ठीक है। एंड ये भी चेक कर लेना क्या वो डिफिकल्ट टॉपिक जो है प्रीवियस ईयर्स में आया है या नहीं। अगर आया हुआ है तो उसे डेफिनेटली प्रैक्टिस करना ही करना है, ट्राई करो समझने का। अगर वो तुम्हें प्रीवियस ईयर्स में कहीं पे भी नहीं दिख रहा है, इन that case ना उसे सीधे छोड़ दो, ठीक है। तो ये I hope तुम्हें समझ में आ गया। इसके बाद देखो पी वाई क्यूज़ और क्वेश्चन बैंक, हमेशा मैं कहती हूँ कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर्स तुम्हारे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो प्रीवियस ईयर्स तो तुम्हें देखने ही देखने हैं। Along with that question bank भी देख सकते हो कि यार किस टाइप के क्वेश्चंस आए हुए हैं, because question bank में ना सेम वैसे ही क्वेश्चंस तुम्हें दिए रहते हैं जिस टाइप के प्रीवियस ईयर्स में आते हैं। तो these are few things जो तुम लोग कर सकते हो। अगर एक चैप्टर को एक घंटे में कंप्लीट करना है, सबसे पहले तुम्हें नोट से पढ़ना है, ठीक है। नोट से तुम लोगों ने पढ़ लिया, उसके बाद तुम्हें पता है नोट्स भी कैसे पढ़ना है, ईजी सबसे पहले, फिर उसके बाद जो भी इंपॉर्टेंट है वो करो। एंड अगर कोई ऐसा बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट टॉपिक लग रहा है तो उसे छोड़ दो, सीधे मूव ऑन करो अपने क्वेश्चन बैंक में, जिस टाइप के क्वेश्चंस आए हैं वो प्रैक्टिस करो। एक घंटे, दो घंटे, तीन घंटे लगेंगे, इससे ज़्यादा तुम्हें नहीं लगने वाला है। तुम्हारा जो चैप्टर है ना वो आराम से कंप्लीट हो जाएगा। एंड इसके अलावा अगर तुम लोगों ने कोई चैप्टर अभी तक स्टार्ट नहीं करा है तो मैंने बता दिया उसके लिए भी क्या करना है। वन शॉट देखो, अगेन यही पैटर्न तुम्हें फॉलो करना है, हमेशा start with the easy topics. So I hope इसमें जितनी भी चीज़ें मैंने तुम्हें बताई हैं तुम लोग को समझ में आई होंगी। कोई भी डाउट होता है कमेंट सेक्शन में मेंशन कर सकते हो, मैं ट्राई करती हूँ जितनों के भी कमेंट्स आए, कोई भी क्वेरी आए, मैं रिप्लाई कर सकूँ। So that's all for today's video. I hope ये वीडियो आपके लिए यूजफुल रही हो। अगर इस वीडियो ने थोड़ा सा भी आपको हेल्प किया है, थोड़ा सा भी आपको मोटिवेट किया है, don't forget to like, share and subscribe to my channel, and I see you guys in the next video.